आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं hotspot se dusre phone mein internet kaise जोड़े। दोस्तों, अगर आपके पास भी एक मोबाइल फ़ोन है और इस मोबाइल फ़ोन का internet आप दूसरे फ़ोन में चलाना चाहते हैं hotspot की मदद से, और दोस्तों अगर आपको पता नहीं है तो फिर वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Hindi में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो भी मोबाइल फ़ोन के hotspot से आप दूसरे फ़ोन में internet चलाना चाहते हैं, सिंपली सबसे पहले आपको वो वाला मोबाइल फ़ोन ले लेना है और यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग करना होगा। इस वजह से वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखिएगा। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। सो यहाँ पे हम सिंपली मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में चले जाते हैं। यहाँ पे सिंपली हम सेटिंग पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं, यहाँ पे आपको जो है ब्लूटूथ के नीचे पर्सनल hotspot का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है तो दोस्तों कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर आपको यहाँ पे पर्सनल hotspot नाम का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली दोस्तों आपको इसको जो है ऑन कर देना है और यहाँ पे एक बार क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, कुछ इस प्रकार का जो है सेटिंग आपके सामने खुल जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं hotspot सेटिंग लिखा हुआ है, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आने के बाद आपको एक hotspot का नाम दे देना है। सिंपली हम यहाँ पे डाल देते हैं Info और यहाँ पे हिंदी, मैंने यहाँ पे डाल दिया Info Hindi। उसका दोस्तों यहाँ पे जो पासवर्ड का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, सिंपली दोस्तों आपको पासवर्ड पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड सिंपली हम बना लेते हैं यहाँ पे double one double two double three double four. यहाँ पे आप देख सकते हैं double one double two double three double four. यहाँ पे मैंने पासवर्ड बना लिया और Info Hindi मैंने hotspot का नाम दे दिया। अब दोस्तों सिंपली आपको इसको सेव कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो इसको सेव कर दिया और ये हमारा hotspot हो गया और इसका पासवर्ड हो गया। अब जो है सिंपली आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का internet को ऑन कर देना है। दोस्तों इतना काम आपको उस फ़ोन के अंदर कर देना है जिसका भी आप net चलाना चाहते हैं। इतना काम करने के बाद आपको सिंपली मोबाइल फ़ोन को साइड में रखना है और जो भी मोबाइल फ़ोन के अंदर आप जोड़ करके net चलाना चाहते हैं वो मोबाइल फ़ोन को आपको ले लेना है। सिंपली आपको इस मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में चले आना है। सेटिंग में आने के बाद सिंपली अब आपको जो है वाईफाई का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप यहाँ पे वाईफाई पे आ जाते हैं, यहाँ पे वाईफाई का बटन है, सिंपली आपको इसको ऑन कर देना है। जैसे आप यहाँ पे वाईफाई वाला बटन को ऑन कर देते हैं, यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। नीचे के साइड में आप देख सकते हैं अवेलेबल नेटवर्क लिखा हुआ है और यहाँ पे इस hotspot का मैंने जो नाम दिया था, यहाँ पे जो है नाम शो हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Info Hindi लिख करके आ गया। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे पासवर्ड डालने के लिए बोला जाएगा। सिंपली दोस्तों आपको पासवर्ड को डाल देना है जो आपने बनाया है। तो दोस्तों मैंने पासवर्ड बनाया था double one double two double three double four. यहाँ पे मैंने पासवर्ड को डाल दिया। अब यहाँ पे सिंपली हम कनेक्ट वाला बटन को क्लिक कर देंगे और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो है hotspot कनेक्ट हो गया, हमारे फ़ोन के अंदर वाईफाई कनेक्ट हो गया इस मोबाइल फ़ोन का।
अब दोस्तों यहाँ पे हम internet को चला सकते हैं, काफ़ी अच्छा से हमारा यहाँ पे internet काम करेगा। चलिए मैं यहाँ पे आपको खोल के दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूट्यूब प्रॉपर तरीका से यहाँ पे खुल रहा है, internet काम कर रहा है। यहाँ पे हम कुछ सर्च करके देखते हैं काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। सो यहाँ पे मैंने जो है सर्च कर लिया Info Hindi और यहाँ पे जो है सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे net पूरा तरीका से हमारा चल रहा है। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे जो है सिंपली हम चैनल पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा चैनल भी यहाँ पे आ गया। सिंपली अगर आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल वाला आइकन को प्रेस कर लीजिए। कुछ इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से किसी भी hotspot से internet को जोड़ करके चला सकते हैं मोबाइल फ़ोन में।